अस्सलाम वालेकुम friends, my name is Sajjad Ali and welcome to my YouTube channel Sajjad creation. Once again welcome to another interesting video. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम कुछ इस तरह के वीडियो एडिटिंग के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप इस तरह का न्यू इफेक्ट के साथ नेम आर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो गाइस आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना है, ठीक है। तो गाइस चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए, ठीक है। Then guys आपने यहाँ से प्लस वाले साइन पर टैप करना है और यहाँ से आपने वन बाय वन रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद गाइस आपने यहाँ से बैकग्राउंड पर क्लिक करके एक ब्लैक बैकग्राउंड को इंसर्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस आपने इसकी ड्यूरेशन को बढ़ा देना है, जितने सेकंड का आप स्टेटस बनाना चाहते हैं सिंपली उतनी ही इसकी ड्यूरेशन को रख दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ओके करते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पर जो है आपने उस पर्सन का नाम लिखना है जिसके नेम का आप इस तरह का स्टेटस बनाना चाहते हैं। तो गाइस उसके लिए सिंपली आपने स्टार्टिंग में आना है, then layer पर क्लिक करके टेक्स्ट पर क्लिक करना है। Then guys आपने यहाँ पर उस पर्सन के नेम को लिख देना है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर जो है मैं कोई भी नाम लिख देता हूँ। नाम लिखने के बाद यहाँ से ओके करें, ठीक है। ओके करने के बाद यहाँ से डबल ए पर क्लिक करें और यहाँ से जो भी फॉन्ट स्टाइल आपको अच्छा लगे आप इस नेम के ऊपर अप्लाई कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो गाइस यहाँ से जो है मैं ये वाले फॉन्ट स्टाइल इस नेम के ऊपर अप्लाई कर देता हूँ। फॉन्ट स्टाइल अप्लाई करने के बाद आपने यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद गाइस आपने टेक्स्ट को बड़ा कर लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। उसके बाद गाइस आपने इसकी लेयर को प्रोजेक्ट के एंड तक ले जाना है जहाँ तक आपने बैकग्राउंड को रखा है और उसके बाद यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद गाइस अभी जो है आपने यहाँ पर एक कलर वाले वीडियो को ऐड करना है। तो गाइस उसके लिए सिंपली आपने इस वीडियो के स्टार्टिंग में आना है। स्टार्टिंग में आने के बाद सिंपली यहाँ से लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करिए और गाइस यहाँ से ये कलर वाले वीडियो को ऐड कर लीजिए। तो गाइस इस कलर वाले वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइस कलर वाला वीडियो ऐड करने के बाद आपने गाइस यहाँ से चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में, ठीक है। तो गाइस ब्लेंडिंग मोड में जाने के बाद यहाँ से आपने मल्टीप्लाई पर क्लिक करना है और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद गाइस अभी जो है आपने यहाँ पर एक बटरफ्लाई वाले वीडियो को ऐड करना है। तो गाइस उसके लिए सिंपली आपने अगेन स्टार्टिंग में आना है और लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से गाइज आपने ये बटरफ्लाई वाले वीडियो को भी ऐड कर लेना है। तो गाइज इस बटरफ्लाई वाले वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो गाइज ऐड करने के बाद आपने यहाँ से आ जाना है सेम ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में, ठीक है। ब्लेंडिंग में आने के बाद गाइज यहाँ से आपने स्क्रीन पर क्लिक करना है।
और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें। ठीक है फ्रेंड्स, तो गाइस हमारा वीडियो जो है कुछ इस तरह का बन चुका है, जैसे कि मैं यहाँ आपको प्ले करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो गाइस उसके बाद जो है आपने इस वीडियो को सेव कर लेना है। वीडियो को सेव करने के लिए सिंपली आपने यहाँ से शेयर के बटन पर क्लिक करना है और गाइस उसके बाद जो है सिंपली आपने यहाँ से एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। वीडियो को सेव करने के बाद आपने क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है गाइस। तो गाइस वीडियो को सेव करने के बाद आपने यहाँ से बैक आना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर जितनी भी लेयर्स है आपने उनको सिलेक्ट करके डिलीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं सबको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद आपने यहाँ से मीडिया पर क्लिक करना है और गाइस यहाँ पर आपने एक बैकग्राउंड वीडियो को ऐड करना है। तो गाइस इस बैकग्राउंड वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइस बैकग्राउंड वीडियो ऐड करने के बाद अभी आपने इस वीडियो को इस फ्रेम में फिट करना है। तो गाइस उसके लिए सिंपली आपने इस वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ से इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस यहाँ से आपने इक्वल साइन पर क्लिक करना है। Then guys आपने इस वीडियो के ऊपर दो बार टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे तो ये जो है ऑटोमेटिकली इस फ्रेम में फिट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। तो गाइज इतना सब करने के बाद अभी गाइज आपने यहाँ पर एक हार्ट वाली वीडियो को ऐड करना है। तो गाइज उसके लिए सिंपली आपने स्टार्टिंग में आना है, then layer पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने ये हार्ट वाली वीडियो को ऐड कर लेना है। तो गाइज इस हार्ट वाली वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है गाइज। तो गाइज ये वीडियो ऐड करने के बाद आपने यहाँ से चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में। तो गाइज यहाँ से ब्लेंडिंग में जाने के बाद सिंपली यहाँ से आपने स्क्रीन पर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपने यहाँ से ओके करना है। Then guys आपने इसी वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज इसे जो है आपने इस तरह से यहाँ से पकड़ के रोटेट कर लेना है, ठीक है। रोटेट करने के बाद गाइज यहाँ पर जो है आपको रिसाइज का बटन मिल जाता है, आप इसे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे यहाँ पर सेट कर लीजिएगा और उसके बाद यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद गाइस अभी जो है आपने यहाँ पर उस वीडियो को ऐड करना है जो वीडियो आपने पहले एक्सपोर्ट किया था। तो गाइस उसके लिए आपने स्टार्टिंग में आना है, then layer पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से एक्सपोर्ट में जाके उस वीडियो को यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो गाइस ऐड करने के बाद यहाँ से आपने चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में। ब्लेंडिंग में जाने के बाद यहाँ से आपने स्क्रीन पर क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें। उसके बाद गाइज आपने इसी वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ से जो है आपने वीडियो को आगे स्लाइड कर लेना है, जहाँ पर ये हार्ट बनकर कंप्लीट होता है। आपको जो है ये नेम इस हार्ट के अंदर एडजस्ट करने में आसानी होगी। तो उसके बाद जो है आप इस नेम को इस तरह से रोटेट कर लीजिए। रोटेट करने के बाद गाइज इसे जो है आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसे इस हार्ट के अंदर अच्छे से एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें। उसके बाद गाइज आपने क्या करना है, अभी गाइज आपने जो है अगेन इसी नेम वाली वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करके इसमें आपने एक इफेक्ट को ऐड करना है। तो उसके लिए जो है आपने इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इन एनिमेशन पर क्लिक करके यहाँ से फेड वाला इफेक्ट आप इस नेम के अंदर अप्लाई कर दें और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद गाइज अभी जो है आपने यहाँ पर एक बीट वाले वीडियो को ऐड करना है।
तो गाइज उसके लिए अगेन आपने स्टार्टिंग में आना है और लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से गाइज आपने ये बीट वाले वीडियो को ऐड कर लेना है। तो गाइज इस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइज ऐड करने के बाद आपने यहाँ से चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में। ब्लेंडिंग में जाने के बाद यहाँ से आपने स्क्रीन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से ओके कर दें। उसके बाद गाइज आपने इसी बीट वाले वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद गाइज इसे आपने छोटा कर लेना है, ठीक है। छोटा करने के बाद गाइज इस बीट को जो है ना आपने यहाँ पर रख देना है। तो गाइज ये जो है बहुत ही छोटा हो गया, मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसे यहाँ पर सेट कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद गाइज आपने क्या करना है, अभी गाइज आपने यहाँ पर एक कपल वाली PNG इमेज को ऐड करना है। तो गाइज उसके लिए अगेन आपने स्टार्टिंग में आ जाना है, ठीक है। स्टार्टिंग में आने के बाद गाइज यहाँ से आपने लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और गाइज यहाँ से आपने ये कपल वाली PNG इमेज को ऐड कर लेना है। तो गाइज इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइज ऐड करने के बाद आपने इसकी लेयर को प्रोजेक्ट के एंड तक ले जाना है और गाइज उसके बाद जो है आपने इस PNG इमेज को यहाँ पर इस साइड में रखना है, ठीक है। तो यहाँ से जो है हम वीडियो को थोड़ा सा आगे स्लाइड कर देते हैं जहाँ पर यह हार्ट बनकर कंप्लीट होता है, ताकि हम इस इमेज को यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट कर पाएँ, ठीक है। तो गाइज आपने भी इसी तरह से जो है इस इमेज को यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। एडजस्ट करने के बाद सिंपली आपने यहाँ से ओके कर देना है, ठीक हो गया। तो गाइज उसके बाद जो है अभी आपने यहाँ पर एक बॉर्डर वाली PNG इमेज को ऐड करना है। तो गाइज बॉर्डर को ऐड करने के लिए आपने स्टार्टिंग में आना है, देन लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और गाइज यहाँ से आपने ये बॉर्डर वाली PNG इमेज को ऐड कर लेना है। तो गाइज इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो गाइज ऐड करने के बाद आपने यहाँ स्प्लिट स्क्रीन पर क्लिक करना है और गाइज इसे आपने यहाँ से फुल स्क्रीन पर सेट करके ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद गाइज आपने इसकी लेयर को भी प्रोजेक्ट के एंड तक ले जाना है और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें, ठीक हो गया। तो गाइज उसके बाद जो है अभी आपने यहाँ पर एक कलर वाले वीडियो को ऐड करना है, उसी कलर वाले वीडियो को जो आपने पहले नेम वाली वीडियो में ऐड किया था, ठीक है। तो गाइज उसके लिए आपने स्टार्टिंग में आना है, देन लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से कलर वाले वीडियो को भी ऐड कर लेना है। तो गाइज कलर वाले वीडियो को ऐड करने के बाद अभी गाइज करना क्या है आपने, अभी गाइज आपने जो है यहाँ से स्प्लिट स्क्रीन पर क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन पर सेट करना है और उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। देन गाइज आपने इसी कलर वाले वीडियो की लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपने ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में जाना है। ब्लेंडिंग में जाने के बाद यहाँ से ओवरले पर क्लिक कर दें, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से ओके कर दें, ठीक हो गया। तो गाइज उसके बाद जो है आपने यहाँ से जितनी आपने ये वीडियो बनाई थी नेम वाली, ठीक है, आपने जो है बैकग्राउंड वीडियो को भी इतना ही रखना है, ठीक है, और राइट साइड से एक्स्ट्रा पार्ट जो है वो आपने इसका डिलीट कर देना है। तो उसके लिए सिंपली आपने यहाँ से बैकग्राउंड वीडियो को सिलेक्ट करना है और यहाँ से सीजर पर क्लिक करके trim to right of play head पर क्लिक कर देना है और उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर दें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद गाइस अभी जो है आपने इस वीडियो के अंदर म्यूजिक को ऐड करना है।
म्यूज़िक को ऐड करने के लिए स्टार्टिंग में आ जाएं, देन ऑडियो पर क्लिक करके गाइज यहाँ से अपनी गैलरी में से जो भी सॉन्ग आप ऐड करना चाहते हैं सिंपली यहाँ से कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ से जो है मैं ये वाले म्यूज़िक को ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। तो गाइज म्यूज़िक को ऐड कर लिया है। उसके बाद गाइज चलिए अब मैं आपको ये वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। सो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो जो है फुली बन चुका है। उसके बाद गाइस आपने इस वीडियो को सेव कर लेना है। वीडियो को सेव करने के लिए सिंपली आपने यहाँ से शेयर के बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। और गाइस उसके बाद जो है आपने यहाँ से क्वालिटी सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस ये वीडियो जो है आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। सो गाइस ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, अल्लाह हाफिज़।